अस्सलाम वालेकुम, hello everyone, welcome to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ keema ki dal. तो बहुत ही easy recipe है और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है ये रेसिपी। तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा और रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिए, कमेंट बॉक्स में मुझे बताइएगा ज़रूर कि कैसे लगी रेसिपी आपको। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो मैंने एक मीडियम साइज़ की प्याज बारीक कट करके लिए, हरा धनिया कट करके लिया है, दो तीन तेज़ पत्ते और कुछ गरम मसाला, दो हरी मिर्च कट करके लिए। हम इसमें लाल मिर्च का भी यूज़ करेंगे, इसलिए हरी मिर्च मैंने कम ली है। और दो लौंग, दो काली मिरी और एक बड़ी इलायची और तेज़ पत्ते लिए थे तीन से चार। और ये दाल मैंने दो तीन घंटे के लिए भिगो ली थी ताकि दाल गलने के लिए ज़्यादा टाइम ना लगे। और ये मटन का कीमा लिया है मैंने। सॉरी, थोड़ी सी वीडियो मेरे से डिलीट हो गई है तो मैं आपको बता देती हूँ। सबसे पहले मैंने तेल डाला था एक चम्मच, उसमें प्याज डाली है और गरम मसाले डाले। उसके बाद एक चम्मच मैंने अदरक लहसुन पेस्ट डाला है और अच्छे से पका लेंगे। अदरक लहसुन की स्मेल जाने तक पकाना है। और गरम मसाले तो मैंने आपको पहले ही दिखा दिए थे कितने लेने हैं। उसके बाद मैंने इसमें लाल मिर्च पाउडर डाला है। मिर्च अपने टेस्ट के हिसाब से ही डालिए डालिएगा क्योंकि इसमें हरी मिर्च भी डालेंगे। उसके बाद मैंने इसमें हल्दी पाउडर डाला है। हल्दी पाउडर भी मैंने आधा चम्मच ही डाला है। मिर्च और नमक अपने टेस्ट के हिसाब से ही डालिएगा। तो अच्छे से पका लेना है तेल में, कच्ची स्मेल जाने तक मिर्च की हमको पकाना है। उसके बाद मैंने इसमें टमाटर का पेस्ट डाला है। दो टमाटर को मिक्सी में पीस लिया था, ये देखिए वो डाला है। और अच्छे से फिर से एक बार पका लेंगे। पानी सूख जाने तक पकाना है, मसाला अच्छे से पक जाए, टमाटर और जो मसाले हमने डाले वो अच्छे से पकने तक हमको इसको चलाते रहना है। और अभी पानी नहीं डाला है मैंने इसमें, तो अच्छे से थोड़ा ये पक जाए, उसके बाद हम आगे का प्रोसीजर करेंगे। तो देखिए मसाला पक गया है। उसके बाद मैंने इसमें मटन का कीमा अच्छे से वॉश करके ले लिया था, वो डाला है और मिक्स कर लेंगे इसको मसाले में। पानी का यूज़ नहीं करना है क्योंकि कीमे में से थोड़ा पानी अभी छूटेगा। इसको मिक्स करते रहना है। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और साइड में जो घंटी का बेल आइकन है उसको ज़रूर क्लिक कीजिएगा ताकि मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। और एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा ये रेसिपी को। तो ये देखिए थोड़ा सा पानी इसमें से निकल गया। उसके बाद मैंने इसमें गरम मसाला डाला है। गरम मसाला मैंने इसमें आधा चम्मच ही डाला है और ज़ीरा पाउडर डाला, सॉरी धनिया पाउडर डाला है।
धनिया ज़ीरा पाउडर और गरम मसाले पाउडर घर पे कैसे बनाते हैं वो भी रेसिपी मैंने आपके साथ शेयर की, आप ज़रूर चेक कर लेना। और ये देखिए नमक डाला है, नमक और मिर्च अपने टेस्ट के हिसाब से ही डालिएगा। तो अभी भी मैंने इसमें पानी नहीं डाला है, ये उसी पानी में पक रहा है, कीमे के पानी में ही। तो इसको चलाते रहना है और उसके बाद मैं इसको ढक दूँगी। दो तीन मिनट के लिए ढक देना है इसको, थोड़ा सा और पानी इसमें से निकल जाए। उसके बाद हम इसमें दाल डालेंगे। तो ये देखिए मैंने इसको ढक के रख दिया है, दो तीन मिनट हो गए हैं। अभी मैं इसमें दाल डाल दूँगी। ये देखिए तेल थोड़ा सा ऊपर आ गया और पानी भी थोड़ा छूटा है। तो मैं इसको फिर से मिला लेती हूँ एक बार और उसके बाद इसमें हम दाल डालेंगे जो हमने दो तीन घंटे के लिए भिगो दी थी। दाल दो तीन घंटे इसलिए भिगोना है क्योंकि चने की दाल को पकने काफ़ी टाइम लग जाता है। आप अगर ये रेसिपी को कुकर में बना, बनाना चाहो तो कुकर में बना लेना। ये देखिए उसके बाद मैंने हरा धनिया डाला है जो मैंने कट करके रखा था और हरी हरी मिर्च डाली है। दो हरी मिर्च ली थी मैंने, अपने टेस्ट के हिसाब से डालिएगा। अगर ज़्यादा तीखा पसंद करते हो तो और मिर्च डाल देना। अगर आप कुकर में बना रहे हो तो दो या तीन सीटी में ये पक जाएगा आराम से, टाइम थोड़ा कम लगेगा, लेकिन मैंने इसको ऐसे कढ़ाई में ही बनाया था। तो अभी मैं इसमें मिक्स करके थोड़ा पानी डाल दूँगी और इसको ढक के रख लेना है। तब तक जब तक पकाना है तब तक दाल पूरी अच्छे से गल ना जाए। तो ये देखिए मैंने थोड़ा पानी डाला है। अगर कुकर में बनाओगे तो टाइम थोड़ा बच जाएगा, जल्दी बन जाएगी, लेकिन चने की दाल कभी-कभी कुकर में नीचे लग जाती है तो थोड़ा ध्यान देना पड़ता है इसके लिए। तो मैंने ढक के रख लिया है। ये देखिए अब मैं इसको चेक कर लेती हूँ दाल पकी या नहीं बराबर से। तो ये देखिए थोड़ी सी गल गई है और मैं रखती हूँ दो तीन मिनट के लिए, फिर मैं इसको चेक कर लूँगी। और नमक और मिर्च आप एक बार चेक कर लेना। ये देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ, ऐसे करना है इसको चेक। ये देखिए हो गई है पूरी, ऐसी दबनी चाहिए, चमचे से मैं आपको करके दिखा रही हूँ। तो बस ये रेडी है डिश आउट करने के लिए। तो आप इसको चपाती के साथ सर्व कीजिएगा, बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए और कमेंट बॉक्स में बताइएगा मुझे ज़रूर कि कैसे लगी रेसिपी आपको। आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हो, मेरी इंस्टा आईडी है अपना किचन ख़जाना। तो ये देखिए मैं निकाल लेती हूँ, अब इसको डिश आउट कर लेती हूँ। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मैं आपसे मिलती हूँ न्यू रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। Thanks for watching, keep supporting.